दोस्तों, Tecno Mobiles ने ये जो smartphone लॉन्च किया है, आप में से काफ़ी लोगों को ये पसंद आने वाला है। एक तो इसका प्राइसिंग बहुत ही बढ़िया है, ऊपर से जो specifications दिया हुआ है ये भी काफ़ी अच्छे हैं। आमतौर पे जब एक smartphone लॉन्च होता है तो बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिन्हें ख़रीदना नहीं होता है, वो बहाना ढूंढते हैं कि हैंडसेट में ये होना चाहिए था, ये नहीं है, ये देना चाहिए था। लेकिन ये जो हैंडसेट है इसमें बहुत सारे ऐसे फीचर्स हैं जो कि आपने इमेजिन नहीं किया होगा, इसमें दिया हुआ है। फॉर एग्जांपल NFC है, इसमें IR Blaster भी है और इस हैंडसेट की यूनिक चीज़ ये है, खास करके इसका जो बैक है ये काफ़ी इंटरेस्टिंग है। आपने नथिंग के फ़ोन देखे होंगे, नथिंग का जो फ़ोन है इसके पीछे जो glyph इंटरफेस है, लाइटिंग इफेक्ट्स, ये काफ़ी लोगों को पसंद आया है और वही सेम चीज़, ऑलमोस्ट वही सेम चीज़ आपको इस पर भी मिलता है। तो इसका जो बैक है ये ऐसा लगता है जैसे कि आर्क इंटरफेस है, इंस्पायर्ड बाय मदरबोर्ड। वैसे बैक साइड पर 200 LEDs है जो कि यूनिक तरीके से लाइट अप होते हैं और 100 प्लस कस्टमाइजेशन ऑप्शंस भी अवेलेबल है। इससे जो लुक एंड फील है काफ़ी हद तक चेंज होता है, एक तरह से फ्यूचरिस्टिक सा लुक मिलता है और अगर आप ये हैंडसेट को बाहर कहीं पर ले जाएंगे तो लोगों का ध्यान इस पर डेफिनेटली आता है। अब ये जो हैंडसेट है इसमें 6000 mAh की बैटरी है और AMOLED display के साथ में आता है, fast charging सपोर्ट भी दिया हुआ है। चलिए सबसे पहले इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं और फिर देखते हैं कि जो हैंडसेट है इसके अन्य फीचर्स क्या है। काफ़ी इंटरेस्टिंग है, अगर आप ये खरीदना चाहते हैं मुझे लगता है कि आप डेफिनेटली इसे खरीदना चाहेंगे, इसलिए ये जो वीडियो है देखते रहिए। तो ये है POVA 6 Pro 5G का बॉक्स पैक और ये जो हैंडसेट है ये twenty four G B RAM के साथ में आता है, twelve G B plus twelve G B virtual RAM के साथ में और two fifty six G B storage space, high res audio और high res audio wireless support के साथ में। 6000 mAh की बैटरी है और 70 वॉट का चार्जिंग सपोर्ट भी इसमें दिया हुआ है। MediaTek Dimensity 6080 processor, AMOLED display, 108 megapixel का कैमरा और यूनिक चीज़ है आर्क इंटरफेस। चलिए मैं आपको फटाफट इसकी अनबॉक्सिंग करके बताता हूँ। बॉक्स के अंदर जो हैंडसेट है उसके ऊपर ये फिल्म लगा हुआ है जिस पर जो की फीचर्स है वो सेम चीज़ यहाँ पर भी मेंशन किया हुआ है। दो और इंटरेस्टिंग चीज़, Dolby Atmos support dual speakers के साथ में और इंफ्रारेड कंट्रोल भी इसमें दिया हुआ है। ये IR Blaster के साथ में भी आता है। इसके अलावा बॉक्स में कुछ बुकलेट्स है, ये स्पेशल टाइप का केस दिया हुआ है। ये जो पार्ट है ये सिलिकॉन है, ये प्लास्टिक है और इस केस का जो डिज़ाइन है, हैंडसेट का जो डिज़ाइन है उसके अकॉर्डिंगली दिया हुआ है। USB to type C cable और ये है 70 वॉट का चार्जर जो कि बॉक्स में दिया हुआ है, मतलब कि 6000 mAh की बैटरी भी है और 70 वॉट fast charging सपोर्ट भी दिया हुआ है। और ये है सिम ट्रे इजेक्ट पिन। इस हैंडसेट में आप दो नैनो सिम यूज़ कर सकते हैं और साथ में माइक्रो SD कार्ड का भी ऑप्शन दिया हुआ है। और ये जो हैंडसेट है ये 5G सपोर्ट के साथ में आता है। इस पर आप जियो का जो सिम है वो यूज़ कर पाएंगे, प्लस एयरटेल का जो सिम है वो भी यूज़ कर पाएंगे। डिज़ाइन इसका काफ़ी यूनिक है, जैसा कि मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया, with arc interface inspired by motherboard. LED lights के अलावा पीछे ग्लास टाइप फिनिशिंग दिया हुआ है। दो कलर ऑप्शंस में अवेलेबल है, ग्रे एंड ये कॉमेट ग्रीन। इसका जो वज़न है ये है तकरीबन 195 ग्राम्स और थिकनेस है 7.9 mm। ये इंडिया का पहला smartphone है जो कि 6000 mAh की बैटरी के साथ में आता है, प्लस 70 वॉट चार्जिंग सपोर्ट दिया हुआ है।
और थिनेस्ट फ़ोन है जो इतने मैसिव 6000 mAh battery के साथ में आता है। प्लस लाइटेस्ट फ़ोन भी है 6000 mAh battery के साथ में। ये है पावर बटन, वॉल्यूम रॉकर्स, ऊपर IR Blaster यहाँ पे दिया हुआ है। इसमें डुअल स्पीकर्स हैं, एक स्पीकर यहाँ पर है, यहाँ पर एक माइक्रोफोन है और नीचे की तरफ भी एक और स्पीकर दिया हुआ है। ये डोल्बी एटमॉस सपोर्ट के साथ में आता है। ये है टाइप सी पोर्ट और माइक्रोफोन और ऑडियो जैक भी इसमें दिया हुआ है। ये देखिए जो हैंडसेट है इसमें बहुत सारे यूनिक फीचर्स दिया हुआ है। एक तो इसका जो इंटरफेस है काफ़ी बढ़िया है और जो वॉलपेपर यूज़ किया गया है ये जो डिज़ाइन है इसके साथ में काफ़ी बढ़िया तरीके से ब्लेंड होता है। ये देखिए ये सारे एप्लीकेशंस इसमें प्री इंस्टॉल्ड आए थे। काफ़ी हद तक ये क्लीन सिस्टम है और जो आइकन्स है प्लस जो एक्सपीरियंस है काफ़ी बढ़िया रहेगा। इसका जो हैप्टिक फीडबैक है ये ठीक ठाक है, प्राइसिंग के हिसाब से अच्छा है। वैसे थोड़ा सा और बेहतर होता तो काफ़ी मज़ा आ जाता, क्योंकि इस हैंडसेट में बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो कि आपने एक्सपेक्ट नहीं किया होगा। फॉर एग्जांपल इसमें NFC भी दिया हुआ है और डायनामिक लाइट इफेक्ट, ये काफ़ी इंटरेस्टिंग चीज़ है। इसे आप चाहें तो ऑफ कर सकते हैं, कस्टमाइज़ कर सकते हैं आपका जैसा रिक्वायरमेंट है उसके हिसाब से। कॉल के लिए फॉर एग्जांपल ये देखिए ये ऑप्शंस अवेलेबल है और यहाँ पर आपको जो इफेक्ट दिख रहा है वो बेसिकली सेम इफेक्ट यहाँ पर भी आपको देखने को मिलेगा। यहाँ पर बहुत सारे एलईडी लाइट्स हैं और ये एक तरह से एनिमेशन भी क्रिएट करते हैं। ये वाला जो है ब्रीथ वाला या फिर रिदम वाला और पल्स वाला, फ्लो वाला, ये फ्लो वाला काफ़ी इंटरेस्टिंग लगा मुझे। ये देखिए किस प्रकार से एक तरह से ये डिज़ाइन पैटर्न क्रिएट कर रहा है। और यहाँ पर बेसिकली दो लाइट्स हैं, एक लेफ्ट के लिए, एक छोटा सा जो लाइट आप देख रहे हैं ये लेफ्ट के लिए है और राइट वाला लाइट ये है। तो अगर आप चाहें तो इनमें से एक लाइट को ऑफ कर सकते हैं या फिर ये जो सिस्टम है कम्प्लीटली ऑफ कर सकते हैं। काफ़ी इंटरेस्टिंग है। वैसे ये जो सिस्टम है ये कॉल्स, नोटिफिकेशन, म्यूज़िक और इंटेलिजेंट कनेक्शन के साथ में भी काम करता है। प्लस पार्टी मोड भी दिया हुआ है जो कि ऑलवेज ऑन की तरह काम करता है। चार्जिंग के टाइम भी आपको ये जो बैकलाइट इफेक्ट्स है ये दिखने वाला है। गेमिंग के दौरान कुछ गेम्स में ये काम करने वाला है। फोटोज़ अगर आप लेते हैं तो उसमें भी आप चाहें तो इसे एनेबल कर सकते हैं और म्यूट करने पर भी आप चाहें तो इसे एनेबल कर सकते हैं। स्पेशल फंक्शंस भी दिया हुआ है, डायनेमिक पोर्ट। अब ये जो चीज़ है आपने एप्पल के डिवाइसेस पर देखा होगा, तो यहाँ पर ऊपर की तरफ भी आपको उसी प्रकार का इफेक्ट्स मिलने वाला है कॉलिंग के लिए या फिर ये देखिए ये रिकॉर्डिंग जब होता है तभी या फिर चार्जिंग के समय, तो इस प्रकार का इफेक्ट यहाँ पर ऊपर आपको देखने को मिलेगा। ये फेस अनलॉक के लिए, कॉल के लिए, रिकॉर्डर के लिए और चार्जिंग एनिमेशन के लिए ये जो सिस्टम है डायनेमिक पोर्ट ये आपको मिलने वाला है। फ्लोटिंग विंडोज़ का ऑप्शन है। Mem fusion basically virtual RAM, तो यहाँ से आप क्रिएट कर सकते हैं, डबल द रैम कर सकते हैं। स्मार्ट पैनल्स है, गेम मोड है जो कि आपका गेमिंग एक्सपीरियंस को काफ़ी हद तक एनहांस करने वाला है। ट्विन ऐप, आप एक एप्लीकेशन को दो तरीके से यूज़ कर सकते हैं डिफरेंट अकाउंट के साथ में। किड्स मोड दिया हुआ है। इसमें L P double D R four X RAM है और U F S two point two storage है। प्राइसिंग के हिसाब से अच्छा है। आपने एक चीज़ नोट किया होगा, इसका जो डिस्प्ले है काफ़ी बढ़िया लग रहा है। ये इसलिए क्योंकि एक तो ये six point seven eight inches का डिस्प्ले है, full H D plus resolution के साथ में आता है और ये AMOLED display है। 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट सपोर्ट के साथ में आता है और इसका जो निट्स है ये है 1300, मतलब कि धूप में ये काफ़ी बढ़िया तरीके से विजिबल है। इस बार Tecno Mobiles ने इतना बढ़िया फीचर दिया हुआ है इस फ़ोन में कि ज़्यादा करके जो लोग हैं जिन्हें ख़रीदना नहीं होता है वो कंप्लेन करते हैं कि इसमें ये नहीं दिया है, उसमें ये नहीं दिया है, तो उन्हें ज़्यादा करके शिकायत का मौका नहीं मिलने वाला है। 360 हर्ट्ज टच सैम्पलिंग रेट भी है, 2160 हर्ट्ज का पी डब्ल्यू एम डिमिंग भी सपोर्ट करता है। तो ये देखिए, ये है इसका फुल specifications. ये 108 मेगापिक्सल ट्रिपल कैमरा के साथ में आता है और जो फ्रंट कैमरा है ये है 32 मेगापिक्सल का, 6000 mAh की बैटरी और ये एंड्रॉयड वर्जन 14 रन कर रहा है आउट ऑफ द बॉक्स। अब आप में से काफ़ी लोग सोच रहे होंगे कि एंड्रॉयड 13 होगा, नहीं, एंड्रॉयड 14 है लेटेस्ट, जो कि अगेन काफ़ी अच्छा है। यहाँ पे देखिए कुछ और इंटरेस्टिंग फीचर्स है। ये है फ्लैश लाइट का ऑप्शन और फ्लैश लाइट में आपको तीन ऑप्शंस मिलते हैं। एक है बैक फ्लैश लाइट, जो कि ये है, बहुत सारे फ़ोन्स में आपको मिलता है, बैक जो फ्लैश होता है उसे यूज़ किया जाता है। और दूसरा ऑप्शन है फ्रंट फ्लैश लाइट, ये देखिए ये वाला। अब ये जो हैंडसेट है इसके जो फ्रंट कैमरा है उसके लिए ये फ्रंट फ्लैश दिया हुआ है, तो इसे भी आप यूज़ कर सकते हैं। और तीसरा जो ऑप्शन है ये काफ़ी इंटरेस्टिंग है, 360 डिग्रीज फ्लैश लाइट। ये काफ़ी इंटरेस्टिंग इसलिए है क्योंकि front as well as rear दोनों जो फ्लैश लाइट है वो यूज़ होता है, तो आपको एक तरह से 360 डिग्रीज लाइटिंग इफेक्ट्स मिलता है, खास करके अंधेरे में ये काफ़ी काम में आता है। रियर साइड पर 108 मेगापिक्सल, 2 मेगापिक्सल और एआई कैमरा यूज़ किया गया है। 3x इन सेंसर जूम के साथ में आता है और 10x टोटल जूम दिया हुआ है। फ्रंट कैमरा है वो 32 मेगापिक्सल का है। तो ये देखिए, ये है कैमरे का इंटरफेस। फोटो मोड में 108 मेगापिक्सल में अगर आपको शूट करना है तो ये ऑप्शन दिया हुआ है। वीडियो में आप मैक्सिमम 2K में रिकॉर्ड कर सकते हैं एट 30 FPS में, और वीडियो में भी आपको सुपर स्टडी का मोड मिलता है स्टेबल फुटेजेस के लिए, लेकिन ये 1080p एट 30 FPS में शूट करता है। ये है डुअल वीडियो जहाँ पर front as well as rear cameras use होता है। पोर्ट्रेट मोड है जहाँ पर जो बैकग्राउंड है ये ब्लर होता है। सुपर नाइट मोड और मोर में आपको ये सारे ऑप्शंस मिलते हैं। तो ये है कैमरा सैम्पल्स। वैसे इसकी जो camera quality है ये अबाव एवरेज कैटेगरी की है। वैसे आज की तारीख में ज़्यादा करके जो स्मार्टफोन्स हैं उनका जो camera quality है काफ़ी हद तक इंप्रूव हो चुका है। ज़्यादा करके आपको अबाव एवरेज कैटेगरी के फ़ोटो शूट करके देते हैं। इसकी जो क्वालिटी है ये भी उसी लेवल की है। कुछ शॉट्स काफ़ी बढ़िया आ सकते हैं और लो लाइट में भी ये काफ़ी बढ़िया तरीके से परफॉर्म कर रहा है। इतना ज़्यादा इम्प्रेसिव तो नहीं है, लेकिन प्राइसिंग के हिसाब से काफ़ी अच्छा है, नॉट बैड। इसमें MediaTek Dimensity 6080 5G processor use किया गया है जो कि सिक्स एन एम आर्किटेक्चर का है। और इसका जो एंटूटू बेंचमार्क स्कोर है ये देखिए, ये है 4 लाख के ऊपर, काफ़ी अच्छा है। साथ में मैंने स्टोरेज टेस्ट भी किया था, ये है स्कोर UFS 2.2, अगेन काफ़ी अच्छा है। तो इसमें जो 6000 mAh की बैटरी है ये आसानी से टू टू थ्री डेज़ का बैटरी लाइफ आपको दे सकता है। और हैंडसेट का जो इन जनरल परफॉर्मेंस है ये भी काफ़ी अच्छा है। 70 वॉट का चार्जिंग सपोर्ट दिया हुआ है, बहुत ही जल्दी 6000 mAh की बैटरी को आप चार्ज कर पाएंगे। लाइट वेट है। इसमें वो सारी फीचर्स है जो कि आप ने शायद इमेजिन किया होगा। अब प्राइसिंग की बात करते हैं क्योंकि ये भी काफ़ी बढ़िया है। वैसे तो इसका प्राइसिंग है nineteen triple nine, eight G B two fifty six G B वाला जो वेरिएंट है इसकी, लेकिन instant bank discount two thousand rupees का ऑफ आपको मिल सकता है, तो इफेक्टिव प्राइस हो जाएगा सेवनटीन ट्रिपल नाइन। और जो दूसरा वेरिएंट है twelve G B two fifty six G B variant, उसका एक्चुअल प्राइसिंग है ट्वेंटी वन ट्रिपल नाइन, लेकिन डिस्काउंट के साथ में टू थाउजेंड रुपीज़ का डिस्काउंट, उसके साथ में आपको वही सेम चीज़ पड़ जाएगा नाइनटीन ट्रिपल नाइन। अब देखिए जो ऑफर्स है ये लिमिटेड पीरियड के लिए हैं, ऑफर्स के बाद भी जो प्राइसिंग है काफ़ी अच्छा है। तो दोस्तों ये जो हैंडसेट है ये आपको कैसा लगा कमेंट्स करके मुझे ज़रूर बताइए, और इन केस अगर आप ये हैंडसेट खरीदना चाहते हैं, लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, देखते रहिए।